अगर आपने हमारी पिछली 10 वीडियो नहीं देखी हैं तो आप हमारी यूट्यूब प्लेलिस्ट पे जाके उन वीडियो को देख सकते हैं इसके अलावा बाकि किसी भी मोडिर्स से लेटीड कोईभी मैटियर्ल आपको चाहिए आप मारी मुबाइल अप डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाए आपको मुबाइल अप डाउनलोड करने का लिंक मिल जाएगा वहाँ से mobile app को download कीजिए जिसमें different sections है free sections में जाए जहांपे आपको free videos, free pdf और बाकी चारों ओडियों से युड़ा हुआ study material मिल जाएगा आल्स important vocabulary series का ये 11th part है अगर आप इस video को facebook पे देख रहे हैं तो full video link आपको description में मिलेगा आप youtube channel पे जाके पूरी video देख सकते हैं इसते पिछले 10 part भी आपको youtube पे मिल जाएंगे या कि आप हमारी mobile app डाउनलोड करके भी पुराने parts देख सकते हैं और vocabulary का collection तियार कर सकते हैं 100 words हम आपको already देख चुके हैं अगली 10 और videos में आपको 100 important words और मिलेंगे जिनकी आप अपने IELTS reading और writing के लिए practice कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं इस video को जिसमें मैं दूँगा आपको वो 10 words जो सबसे ज़्यादा IELTS की reading में repeat होते हैं और जिनका IELTS writing में बड़े अच्छे से आप use कर सकते हैं हमारा सबसे पहला word है reckon reckon means to calculate or to count हिसाब लगाना जब आप किसी भी वात को मोटा मोटी अंदाजे के तोर पे थोड़ा बहुत हिसाब लगा के बोल देते हो उसको बोलते है reckon करना suppose किसी को चोट लगी है और आप एकदम से उसको देखते हो और आप एक मोटा सा calculation अपने mind में कर लेते हो कि एक चोट क्या चीज है कैसे लगी है उसको fracture आया होगा या क्या problem है जब आप ये हिसाब ये अंदाजा अपने दिवाग में मना लेते हैं that is called as reckon ये वर्ड बोजा यूज होता है profession से related डॉक्टर एक मरीज को देखके कुछने कुछ रैकन करते हैं मोटा मोटी एक हिसाब लगाते हैं आजकर की जो situation चदरी है उसमें मुझे ऐसा लगता है कि lockdown या तो बढ़ेगा या फिर अगर खुलेगा तो वो limited होगा उसमें कुछने कुछ terms and condition होगी so मैं एक sentence ऐसा बना सकता हूँ I reckon that lockdown will extend further मैं ऐसा हिसाब लगाता हूँ कि lockdown आगे बढ़ेगा हमारा second word है unparallel unparallel का मतलब होता है with no parallel जिसका कोई parallel ना हो जिसके level का कोई और ना हो बे मिसाल जो word हिंदी के यूज किया जाते है उनको आप unparallel का मतलब मान सकते हो जिसके ऐसा कोई दूसरा ना हो कोई ऐसी चीज होना जो आपने कोई पहले उस level की उस हिसाब की कोई दूसरी चीज ना देखी हो उसे unparallel कहते हैं जैसे मैंने अपने lifetime में जैसी दूसरी बिमारी पहले नहीं देखी जिसका scale इतना बड़ा हो इंसान के इतिहास में इतनी बड़ी बिमारी जो इतने मास scale पे फैल गई है वो unparallel है बे मिसाल है या एदवित्या है या इससे पहले बहुत कम हुई है या नहीं हुई है उसके लिए unparallel word use होता है हमारा third word है potent potent का मतलब होता है strong, powerful there is no potent drug in sight to cure coronavirus coronavirus का इलाज करने के लिए कोई potent या powerful drug market में या हमारी नजर में आज तक नहीं है हमारा fourth word है bleak bleak का मतलब होता है बहुत ही खराब situation होना depressing situation होना desolate भी इसके लिए word use किया जाता है English में the current statistic of economy shows a bleak future जो current status है जो आज कल के economy के आंकडे हैं वो एक बिलकुल खराब future की और संकेत करते हैं हमारा fifth word है mild, mild का मतलब होता है फसा हुआ या धसा हुआ या ये word काफी use किया जाता है जब कुछ चीज deep in mud बहुत जादा mud में या कीचड में sunny हुई हो फसे होने का meaning भी mild के लिए use किया जाता है the economy is mired with recession and lockdown हमारे देश की economy lockdown और recession के बीच में मंदी के बीच में फसी हुई है हमारा sixth word है exhort exhort का मतलब होता है किसी से प्रातना करना लेकिन ये प्रातना प्रे करना नहीं है ये प्रातना है किसी से request करना लगबग लगबग भीख मांगने तक की हल तक मतलब जब आप किसी से बहुत जादा दया या या याचना की उम्मीद करते हैं request करते हैं ज़्यादा उसको बोलते हैं हम एग्जोर्ट जैसे कि आज कल सरकार है आज कल पुलीस डिपार्टमेंट हं सभी से अपील कर रहा है कि हम घरों के अंधर रहें अपनी सेफटी के लिए तो एक्जोर्ट उसके लिए यूज किया सकता है The state government exhorted people to stay inside their home हमारा seventh word है plunder plunder का मतलब होता है कुछ ले लेना या चुडा लेना mostly by force to take or steal something by force jabardusti कुछ हतिया लेना छीन लेना या loot part करने के लिए भी ये word यूज किया जाता है The British had mercilessly plundered the whole nation Number eight is reckless reckless का मतलब वही होता है la parwa होना, careless होना, irresponsible होना आज का lockdown का समय है कुछ लोग फिर भी बहुत reckless behave कर रहे है Modi ji उनको बोलते है कि दिया जलाओ और वो शड़कों पे मसाल लेके निकल चलते है Modi ji उनको बोलते हैं कि ताली या थाली बजाओ वो शड़कों पे उतरके भीड बना लेते है Number nine is havoc हवो का मतलब होता है destruction, विनास Corona virus की बिमारी ने पूरे देश में पूरी दुनिया में विनास फैला रखा है This pandemic has caused havoc all over the world हमारा last word है dwellers dwellers का मतलब होता है रहने वाले city dwellers शहर में रहने वाले slum dwellers, slum में रहने वाले rural dwellers यानी grammyn area में रहने वाले inhabitants इसको English ने बोलते हैं आप रहने वाले के लिए ये word यूज कर सकते हो the city dwellers are first to experience water shortage water shortage को महसूस करने वाले experience करने वाले सबसे पहले लोग शहरों में रहने वाले होंगे so आज की वीडियो में हमने वो 10 वर्ड आपके लिए डिसक्स किए जिनको आप अपनी राइटिंग के साल साल speaking में भी यूज कर सकते हैं reading में भी ये वो जावर्ड यूज होते हैं जो भी हम आपको 10 वर्ड इन वीडियो में दे रहे हैं वो हम Cambridge reading से ले रहे हैं इसके लावा अपनी डेली लाइफ की speaking में आप इन वर्ड को यूज कर सकते हैं मैंने आपको पहले भी उताया था कि किसी वी वर्ड का मीनिंग चीखने का सबसे असान तरीका आपकी vocab का collection उनाने का ये होता है कि आप किसी ने किसी picture या story से उस चीज को उस word को relate करके देखें जैसे कि जब मैं बोलता हूँ आपको इन words के meaning में साथ किसी ने किसी picture को add करता हूँ वो इसलिए होता है कि आप उस picture को याद रख करके उस word का meaning याद रख पाएं तो इस सबसे अच्छा तरीका है आप भी इसी तरह से अपने vocab words की practice करें अगली वीडियो में हम आपके लिए 10 words लेके फिर से हाजिर होंगे So stay inside home and keep learning. Have a great day guys